Hello everyone, welcome back to our new YouTube video. और आज की वीडियो बहुत स्पेशल होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम आज Speaking से रिलेटेड जो है उसके बारे में बात करेंगे। आज हम बात करेंगे idioms के बारे में, इडियोमैटिक एक्सप्रेशंस के बारे में कि क्या होते हैं idioms और क्यों ielts speaking के एग्ज़ाम में idioms ज़रूरी हैं। सो, बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये क्वेरी रहती है कि क्या हमें idioms जो हैं Speaking में यूज़ करने चाहिए अगर हमें हाई बैंड स्कोर लेना है तो। इसी सारी बातों पर आज हम डिस्कशन करेंगे और आपके साथ मैं ऐसे पंद्रह idioms जो हैं ज़बरदस्त idioms आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसको आपको सिर्फ और सिर्फ नोट नहीं करना, सिर्फ कंसंट्रेशन के साथ ये वीडियो देखनी है और पूरी एंड तक आपको वीडियो देखनी है। और वीडियो के एंड तक डेफिनेटली वो सारे idioms आपको इतने अच्छे से याद हो जाएंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा। और वो सारे idioms जो हैं वो आप इडियोमेटिक एक्सप्रेशंस के साथ वो आपको यूज़ करने हैं ताकि वो बिल्कुल नेचुरल लगे। अगर आप idioms यूज़ करते हो Speaking में तो आप बिल्कुल ऐसे साउंड करते हो कि जैसे कि एक नेटिव स्पीकर बात कर रहा हो। सो, अगर आप चाहते हो कि आपका Speaking में स्कोर इम्प्रूव हो तो उसके लिए आपको idioms थोड़े बहुत यूज़ करने पड़ेंगे। मैं ज़्यादा नहीं बोल रही हूँ, बट आपको अननेचुरल idioms ऐड ऑन नहीं करने हैं, यानी कि फोर्सफुली आपको idioms ऐड नहीं करने हैं। और यही सारी बातें आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। सो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। Hi, this is Manpreet and you are watching IELTS Fever channel. So चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि idioms कितने ज़रूरी हैं और क्यों ज़रूरी हैं। अगर आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे होगे कि जहाँ पर लिखा है कि बैंड नाइन, ये आपको दिए हुए है बैंड नाइन। सो बैंड नाइन अगर किसी को लेने हैं तो वहाँ पर मेंशन है लेक्सिकल रिसोर्सेज में कि uses idiomatic language naturally and accurately. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि अगर आप नाइन बैंड अचीव करना चाहते हो Speaking में तो आपकी ग्रामर तो जो है वो अच्छी होनी चाहिए, फ्लुएंसी तो आपकी होनी चाहिए, टास्क रिस्पॉन्स भी आपका अच्छा होना चाहिए। और जो लर्जिकल रिसोर्स की बात करते हैं हम, सिर्फ ये नहीं है कि आपको सिर्फ हैवी वर्ड्स वोकैब आपको ऐड करनी है, बल्कि आपका जो है इडियोमेटिक लैंग्वेज यानी कि जो idioms हैं उनको आप नेचुरली और करेक्ट वे से, एक्यूरेसी वे से आप यूज़ करते हो, ये भी बहुत ज़रूरी है नाइन बैंड के लिए। और बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि हमने बहुत सारी वोकैब जो है हमने वर्ड रिपीट नहीं किए, हमने अच्छी वोकैब यूज़ की थी, हमारी ग्रामर भी ठीक है, कोई एरर नहीं था, फिर भी हमारा बैंड स्कोर जो है वो सेवन रह गया। वो क्यों? उसके पीछे ये रीज़न है, ये सेवन रहने के पीछे ये रीज़न है कि आप जो है वो यूज़ करते हो लेस जो है uses some less common idiomatic vocabulary, यानी कि आप जो है इडियोमेटिक वोकेबलरी लेस यूज़ करते हो। सो ये मेन रीज़न है। सबसे पहले हम यही डिस्कस करेंगे, ये आपको पता लग गया है कि कितने ज़रूरी हैं idioms जो है, बट फोर्सफुली आपको कोई भी चीज़ ऐड ऑन नहीं करनी होती स्पीकिंग में। स्पीकिंग आपको इस तरह से देनी होती है कि आप नेचुरल बात कर रहे हो, ठीक है, बिल्कुल नेचुरल रह के आपको बात करनी होती है और नेचुरली जो idioms ऐड ऑन होते हैं वही आपको ऐड ऑन करने होते हैं, फोर्सफुली कुछ नहीं ऐड करना। सो, ऐसे ही idioms आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे जो बहुत नेचुरल हैं और आप हर किसी स्पीकिंग क्यू कार्ड में, हर किसी क्वेश्चन में या किसी भी तरह का क्यू कार्ड आपके पास आता है तो आप उसे ईजिली यूज़ कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक काम करना है कि वीडियो को एंड तक और फुल कंसंट्रेशन के साथ देखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट इडियम से। सो, हमारा फर्स्ट इडियम है full of beans. Full of beans का मतलब क्या होता है? When you are full of beans it means you are energetic, you have a high spirit and you are lively. Means कि आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हो, बहुत ज़्यादा आप में एनर्जी है और बहुत ज़्यादा आप खुश मिजाज हो। तो जब भी आपको ये एक्सप्रेस करनी हो फीलिंग कि वो बहुत एनर्जी से भरा हुआ था, उस टाइम पर आप फुल ऑफ बीन्स यूज़ कर सकते हो। चलिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं। Personally I personally like many peoples I am not full of beans in the morning. कि अगर सच पूछो तो बहुत सारे लोगों की तरह मैं भी बहुत ज़्यादा एनर्जी मुझ में नहीं होती मॉर्निंग के टाइम पे। अगर आपको ये कहना है कि मैं मॉर्निंग पर्सन नहीं हूँ तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, I am not a morning person, personally like many peoples I am not full of beans in the morning. So ठीक है, आपको समझ आ गया होगा फुल ऑफ बीन्स का मतलब। एक और एग्जाम्पल देख सकते हैं। My brother is full of beans after receiving his favourite PlayStation. Suppose कीजिए कि आपका ब्रदर जो है जिसे गेम्स का बहुत शौक है, या फिर सपोज कीजिए किसी बच्चे को जिसे हम चॉकलेट ऑफर कर दें और उसकी एक्साइटमेंट, उसका जो लेवल होगा, जो उसकी एनर्जी होगी, वो उसके फेस पर शो हो जाएगी। सो, इसी तरह के एक्सप्रेशन को एक्सप्रेस करने के लिए आप वर्ड यूज़ करते हैं full of beans. I hope कि ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। और इसी तरह से हम वन बाय वन बाकी के भी idioms प्रिपेयर कर लेंगे। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अब नेक्स्ट इडियम की बात है तो नेक्स्ट इडियम है down to earth. Down to earth आप बहुत सारे पर्सन के जितने भी क्यू कार्ड्स आते हैं, पर्सन से रिलेटेड, इंटेलिजेंस पर्सन, एक पर्सन जिसको आप मिलना चाहते हो, कोई आपका आइडियल हो, इस तरह के क्यू कार्ड में आप इसे ऐड ऑन कर सकते हो। इसका मतलब होता है a person who is simple, humble and thinks of others as equal, जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो, बहुत ज़्यादा हम्बल हो, हेल्प करने वाला हो दूसरों की और दूसरों को अपने बराबर ही समझे, उन्हें नीचा ना दिखाए। यानी कि इस पर्सन को हम कहते हैं डाउन टू अर्थ। आप एग्जाम्पल के तौर पर एक सेंटेंस देख सकते हैं, even after achieving his name and fame he is very down to earth person. आप सपोज कीजिए कि किसी आप एक्टर के बारे में या फिर किसी ऐसे सेलिब्रिटी के बारे में आप बात कर रहे हो कि जिसने बहुत सारा नाम और जो है शोहरत कमा ली है, पैसा कमा लिया है, पर फिर भी वो जो है बहुत हम्बल है, बहुत सिंपल रहता है, उसका लाइफस्टाइल जो है बहुत सिंपल है, वो डाउन टू अर्थ पर्सन है। थर्ड है down in the dumps. Down in the dumps means you are feeling extremely sad, कि आप बहुत ज़्यादा दुखी हो। टू बी डिसहार्टेंड और to be depressed state of mind और एक्सट्रीमली सैड। जब आप सैड फील करते हो, जब आप लो फील करते हो, वो वाली फीलिंग में हम यूज़ करते हैं एक idiom down in the dumps. बहुत बार ऐसा हुआ होगा, आप एग्जाम्पल के तौर पर ये देख सकते हो कि जब भी मैं उदास होता हूँ तो मैं म्यूज़िक सुनता हूँ, या फिर आप ऐसा कह सकते हो कि उसके एग्ज़ाम में नंबर नहीं आए, वो फेल हो गई एग्ज़ाम में, इसलिए वो डाउन इन द डम्प्स है। सो एग्जाम्पल के तौर पे हम एक सेंटेंस लेते हैं, to avoid feeling down in the dumps I always watch motivational movies. कि अपनी सैडनेस को, अपनी बोरियत को, अपनी डिप्रेस्ड स्टेट ऑफ माइंड को दूर करने के लिए मैं हमेशा जो है मोटिवेशनल मूवीज़ देखती हूँ। एंड नेक्स्ट एग्जाम्पल आप ले सकते हो, even though she feels down in the dumps due to her personal problems, कि हालांकि उसके पास जो है वो बहुत लो फील कर रही थी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम्स को लेकर, she put up a smiling face at work, पर फिर भी उसका काम की तरफ जो उसका था वो फेस उसका स्माइलिंग था। नेक्स्ट है it's not my cup of tea, और ये मेरा फेवरेट idiom है, मैं इसे बहुत यूज़ करती हूँ और बहुत इजी भी है इसे यूज़ करना। इसका मतलब होता है कि कोई ऐसी चीज़ जो आपके टाइप की नहीं है या जिसके लिए आप इंटरेस्टेड नहीं हो। If something is not your cup of tea, it means it is not the type of thing that you like. अगर मुझे ये कहना हो कि कोई मुझे ऑफ़र करे कि चलो मेरे साथ हॉरर मूवी देखने चलो, तो मैं उसे सिंपली बोल सकती हूँ horror movie is not my cup of tea, मतलब ये मेरे टेस्ट का नहीं है, मुझे ये पसंद नहीं है, ठीक है। या आप अगर किसी को कुछ कहना चाहते हो जो आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो आप इसे यूज़ कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे action movies are not really my cup of tea, I prefer drama and comedy to be honest. But आपको ये सारे idioms इस तरह से यूज़ करने हैं कि ये बिल्कुल नेचुरल लगे। ओके, नेक्स्ट है it's a piece of cake. It's a piece of cake means something that is very simple to accomplish. और आप अगर इजी वे में आपको बताया जाए, इसका मतलब होता है इजी, कि कोई चीज़ बहुत ही ज़्यादा आसान होना, बहुत ज़्यादा इजी होना।
फॉर एग्जाम्पल के तौर पर हम एक सेंटेंस लेते हैं, getting eight triple seven in the IELTS exam is not a piece of cake for everyone. In fact it requires a lot of hard work and dedication. कि एट ट्रिपल सेवन लेना ielts एग्ज़ाम में कोई बहुत ईजी काम नहीं है हर सब के लिए। Not a piece of cake for everyone. In fact इसके लिए बहुत सारा हार्ड वर्क और डेडिकेशन चाहिए। अगर कोई एग्जाम्पल आप सॉल्व कर रहे हो, कोई इक्वेशन आप सॉल्व कर रहे हो या कोई एग्ज़ाम आप सॉल्व कर रहे हो और वो आपको बिल्कुल आसान लग रहा है वो क्वेश्चन सॉल्व करना, तो आप उसे भी बोल सकते हो कि ये बहुत ईजी टास्क है मेरे लिए। Solve this equation as a piece of cake for me. ठीक है, मेरे लिए ये बहुत आसान काम है। नेक्स्ट है it's a hard nut to crack. ये बिल्कुल अपोजिट है। अभी हमने देखा कि इजी के लिए आप किस तरह से idiom यूज़ करते हो। अगर कोई प्रॉब्लम, कोई situation that is difficult to solve और deal with, you can use that idiom it's a hard nut to crack. कि ये बहुत हार्ड है nut to crack. Nut to crack यानी कि इस नट को क्रैक करना, इस नट को तोड़ना जो है बहुत हार्ड है। So it's a hard nut to crack. और किसी पर्सन के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो जिस पर्सन को आप समझ नहीं पा रहे, यानी कि जो पर्सन आपके लिए कंफ्यूजन क्रिएट करता है उसको आप समझ नहीं पा रहे, तब भी आप बोल सकते हैं he is hard nut to crack for me, कि उस पर्सन को समझना मेरे लिए बहुत मुश्किल है। और एग्जाम्पल के तौर पर अगर कोई सिचुएशन, कोई प्रॉब्लम ऐसी है जिसे आप सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, तो एग्जाम्पल के तौर पर आप इसे देख सकते हैं सेंटेंस को, passing A I A S is a hard nut to crack. Okay, कि आई ए एस का एग्ज़ाम पास करना जो है बहुत डिफ़िकल्ट है, बहुत डिफ़िकल्ट सिचुएशन है। Next is over the moon. Over the moon आप किसी भी क्यू कार्ड में, किसी भी स्पीकिंग क्यू कार्ड में यूज़ कर सकते हो जब आपसे आपकी फीलिंग्स पूछी जाती हैं कि how you felt about this, आप कैसा फेल्ट करते हो इसके बारे में, तो आप बोल सकते हो कि आप जब हैप्पी होते हो, जब आप प्लीज्ड होते हो, तब आप इसे यूज़ कर सकते हो। It means to be extremely happy और प्लीज्ड, जब आप बहुत ज़्यादा खुश हो। एग्जाम्पल के तौर पर I was over the moon when I cracked my IELTS exam with desire band score. मैं उस टाइम बहुत ज़्यादा खुश था जब मैंने अपना ielts के एग्ज़ाम अपने डिज़ायर बैंड के साथ क्रैक किया था। नेक्स्ट है cost an arm and a leg. इसका मीनिंग होता है रियली एक्सपेंसिव, जो बहुत ज़्यादा चीज़ एक्सपेंसिव हो, और ये भी आपके क्यू कार्ड में यूज़ हो सकता है बहुत ईजिली जब आपको ये बताना हो कि कोई चीज़ जो है बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव थी। फॉर एग्जांपल कि कोई गिफ्ट का क्यू कार्ड है आपके पास या किसी ऐसे प्रोडक्ट का क्यू क्यू कार्ड है जो आपको एक्सप्लेन करना है, कोई इलेक्ट्रॉनिक आइटम आपको एक्सप्लेन करनी है, किसी मोबाइल के बारे में आप एक्सप्लेन कर रहे हो, तब आप बोल सकते हो it cost me an arm and a leg. ये मेरे लिए जो इसकी कॉस्ट थी वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव थी। एग्जाम्पल के तौर पे the food was top quality but it cost me an arm and a leg. जो फूड की क्वालिटी थी रेस्टोरेंट की वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, बट उसकी जो कॉस्ट थी वो रियली एक्सपेंसिव थी। नेक्स्ट है to kill two birds with one stone. To kill two birds with one stone यानी कि to achieve two things by doing a single action, मतलब दो चीज़ें एक साथ एक ही टाइम पर अचीव कर लेना। It you can use this idiom to kill two birds with one stone. Example के तौर पर एक सेंटेंस देख लेते हैं जिससे आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। Whenever I am doing the housework, I like to listen the English language learning broadcast. In this way, I kill two birds with one stone. My house get clean and tidy and at the same time my English language skill improve. मतलब कि जब मैं अपना घर का काम करता हूँ उस टाइम पर मैं इंग्लिश ब्रॉडकास्ट सुनता हूँ, क्योंकि इससे क्या होता है कि मैं एक ही टाइम पर दो अचीव कर लेता हूँ गोल, कि एक मेरा घर साफ़ हो गया, दूसरा मेरी इंग्लिश जो है वो इम्प्रूव हो गई। सो, इस तरह का एक्सप्रेशन जब आपको देना हो तो अब आप इस इडियम को यूज़ कर सकते हैं, to kill two birds with one stone. So अभी तक की वीडियो आपको किस तरह से लग रही है, अगर हमारा कंटेंट आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अगर आप इस तरह की और वीडियोस चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप एक बार मेंशन कर दीजिए कि वन मोर वन मोर, ठीक है। सो मुझे पता लग जाएगा कि आप इस तरह की वीडियो और चाहते हैं। जो नेक्स्ट ईडियम है वो है बर्न द मिडनाइट ऑयल। के बर्न द मिडनाइट ऑयल का मतलब होता है कि लेट नाइट तक आप जाकर कोई काम कर रहे हो, कोई स्टडी कर रहे हो या कोई आपकी असाइनमेंट है उसे आप कंप्लीट कर रहे हो, मतलब आधी रात तक जाकर मिडनाइट ऑयल मतलब बर्निंग द मिडनाइट ऑयल, आप रात कर देर रात तक जाकर कोई काम फिनिश करने की कोशिश कर रहे हो। Stay up late at night to study और वर्क। तो एग्जाम्पल के तौर पे I have a big exam tomorrow, so I will be burning the midnight oil tonight. कि मेरा बहुत बड़ा एग्ज़ाम है कल, तो इसलिए मुझे आज रात को देर रात तक जाकर जो है स्टडी करनी होगी। नेक्स्ट है कैच your eyes और कैच माई आइज और हिज आइज। आप किसी भी फॉर्म में इसे बना सकते हो। इसका मतलब होता है कि जब किसी चीज़ की तरफ आप अट्रैक्टिव हो जाते हो, मतलब आ, आपने मान लो कि आप कहीं घूमने गए हो, वहाँ की जो नेचर की जो ब्यूटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, तो आपकी आँखें जो हैं, जो विजुअल अट्रैक्शन है वो वहाँ पर आपकी रुक गई। सो आप कह सकते हो इट कैच माई आइज़, मतलब उस चीज़ ने मेरी आँख अट्रैक्शन जो है, विजुअल अट्रैक्शन वो ले ली, ठीक है। समथिंग और someone that has a visual attraction for you can be a written description as well, मतलब कोई ऐसी चीज़ जो विजुअली अट्रैक्टिव हो। सो एग्जाम्पल के तौर पे that pretty girl really caught my eyes और the price on that advertised specially really caught my eyes, मतलब जो प्राइस थे उस एडवर्टीज में शो किए गए उसने वाकई में ही जो है मेरी अटेंशन ले ली। नेक्स्ट है मिस द बोट, और ये आप बहुत बार यूज़ करते हैं, I miss that opportunity, I miss an opportunity, मतलब मैंने ये, ये मौका गवा दिया, मैंने ये मौका गवा दिया। तब अब आप इस वर्ड को छोड़कर मिस द बोट वर्ड जो है idiom उसे यूज़ करना स्टार्ट कीजिए। एग्जाम्पल के तौर पर I enrolled late in the cooking classes and I think I missed the boat, कि मैंने वो जो मौका था वो गवा दिया। नेक्स्ट है once in the blue moon, it means something is happen very rarely, जो बहुत ही कम होती हो ऐसी चीज़, once in a blue moon. अगर आपको बोलना हो कि मैंने जो है आ, आ, मैं छत पर सोया जो है मैंने तारों में, क्योंकि आजकल कोई भी ऐसा नहीं है कि जो स्पेंड करता हो टाइम तारों के बीच में या तारों को देखते हुए अपनी नाइट स्पेंड करता हो, तो अगर कोई चीज़ बहुत रेयरली होती है उसे आप यूज़ कर सकते हो उस टाइम पे ये expression once in a blue moon. And example के तौर पे a student will get a nine in the IELTS speaking test once in a blue moon, मतलब बहुत रेयर चांस है कि किसी स्टूडेंट के नाइन बैंड आए हों, बट बहुतों के आते हैं। आप स्पीकिंग की जगह पर राइटिंग टेस्ट में भी बोल सकते हैं। सो, चलिए ये सिर्फ एग्जाम्पल था आपको समझाने के लिए, एक्सप्रेशन आपको समझ आ गया कि कोई ऐसी something that happens very rarely जो बहुत कम होता हो चीज़, तब हम ये idiom यूज़ करते हैं। नेक्स्ट idiom जो बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने वाला है और आप अपनी डेली लाइफ में हमेशा यूज़ करते हैं, बाय हुक और by crook. It means by any possible means. अगर ऐसे सिंपल भाषा में समझें तो इसका मतलब है कि किसी भी तरीके से मैं ये काम करूँगा ही करूँगा, चाहे सीधे तरीके से और चाहे इसको मुझे उल्टे तरीके से करना पड़े, पर ये काम तो मैं करके रहूँगा। मान लीजिए कि आपके पेरेंट्स ने आपको बोला है कि आपको ielts का एग्ज़ाम क्लियर करना ही है किसी भी कीमत पर, मतलब चाहे किसी तरह भी करो ये आपको करना ही है। या फिर आपने ठाना हुआ है कि मुझे राइटिंग में जो है वो सेवन प्लस लाने ही हैं चाहे कुछ भी हो जाए। सो बाय हुक और बाय क्रुक, चाहे कोई भी मेथड आपको, कोई भी पॉसिबल मीन आपको यूज़ करना पड़े, बट आप वो करोगे। सो, इस तरह की एक्सप्रेशन जब आपको देने हो तब आप वर्ड यूज़ कर सकते हो, ये idiom यूज़ कर सकते हो बाय हुक और बाय क्रुक। एंड एग्जाम्पल के तौर पे most students these days want to pass the examination by hook and by crook, मतलब किसी भी पॉसिबल वे से वो जो है इसे क्रैक करना चाहते हैं।
Make up your mind and last and most important idiom, make up your mind, यानी कि मेक अ डिसीजन, अपना मन बना लो, अपना मन बना लो इसका मतलब है। और आप भी अपना मन बना लीजिए कि हमने स्पीकिंग में जो है वो eight plus band score achieve करना ही करना है। So he made up his mind to go abroad after plus two, उसने अपना मन बना लिया था बाहर जाने का प्लस टू के बाद। या फिर एक अगर एग्जांपल लें, I made up my mind to score band nine in the reading module, कि मैंने अपना माइंड सेटअप कर लिया था, मैंने अपना गोल फिक्स कर लिया था, मैंने अपना डिसीजन मेड कर लिया था कि मुझे स्कोर नाइन लेना है रीडिंग में। अब आप भी अपना मन बना लीजिए और इस मेकअप योर माइंड यानी कि इस ईडियम पे आप एक सेंटेंस जो है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बनाइएगा कि आपने क्या डिसीज़न लिया है, आपका क्या माइंडसेट है। सो, आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आपकी अगर कोई क्वेरी है वो भी आप हमसे पूछ सकते हैं। किस तरह का कंटेंट, किस तरह की वीडियोस आपको चाहिए, किस मॉड्यूल में स्पेशली आपका प्रॉब्लम आ रही है वो भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। अगर हमें आपकी प्रॉब्लम्स पता होंगी तो हमें ईजी हो जाएगा आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना। आई होप कि आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी और बहुत जल्द आपके साथ एक सक्सेस स्टोरी एट ट्रिपल सेवन की हम शेयर करेंगे बहुत जल्द ही। होपफुली कि कल ही वो वीडियो आपके साथ शेयर हो जाए। एक स्टूडेंट, ब्रिलियंट स्टूडेंट है हमारी जिसने एट ट्रिपल सेवन स्कोर किया है, उसके उनकी क्या स्ट्रेटजी रही है, उन्होंने क्या यूज़ किया है, वो सब डिस्कस किया जाएगा। Thank you for watching this video and keep supporting.